तो यार new M1887 का स्किन, साथ ही साथ न्यू ग्लोबल का स्किन आप लोगों को बता दूं फ्री फायर ने कोलैबोरेट कर लिया है वन मैन पंच के साथ। तो यार बहुत सारा कुछ एक्साइटिंग चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेगा, सारा कुछ इस वीडियो पर क्लियर अप करेंगे। तो वीडियो होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग, एकदम शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, थोड़ा सा भी स्किप मत करना वरना आप लोग मिस कर दोगे। और वीडियो चालू करने से पहले बता दो, जो भी भाई लोग चैनल पर नहीं आते हो ऐसे इंटरेस्टिंग एंड मज़ेदार वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो। साथ ही जो यार घंटे वाला आइकन है उसे ऑल पर सेलेक्ट करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हम लोग रोजाना आप सभी के लिए free fire related videos and और भी एक्साइटिंग चीज़ें लाया करते हैं। तो सारे भाई लोग एक सपोर्ट कर देना। तो चलो करते हैं जो हमारे यार आज के वीडियो का टॉपिक है, उस वीडियो के जो मेन टॉपिक है उस टॉपिक को हम स्टार्ट। तो यार जैसे कि वीडियो के शुरू में मैंने आपको बता दिया फ्री फायर न्यू कोलैब मिल चुका है फ्री फायर का, और वो है वन मैन पंच। तो वन मैन पंच के साथ और भी कुछ चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि है वन मैन पंच का यहाँ पर ग्लोबल, और ये जो एक बॉय यहाँ पर आपको दिख रहा है, बहुत सारे बंदे बोल रहे हैं कि वन मैन पंच का ये एक स्टूडेंट है। तो उसी के ऊपर फेस करके आपको बहुत सारा कुछ चीज़ें देखने के लिए मिलेगा। उसमें से एक आ जाता है ये वाला ग्लोबल, और इसके जो कॉस्ट्यूम्स है, कॉस्ट्यूम्स भी आपको इसके जो स्किन है वो भी देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन जो कि है ग्लोबल का स्किन और है M1887 का स्किन, दोनों का स्किन के ऊपर हम बात करेंगे क्योंकि दो ही इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। और आप सभी को बता दूं M1887 का जो स्किन है उसका क्या एबिलिटी है, हमने उसको ढूंढ कर निकाला है, तो वो भी आपको इसी वीडियो पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर जैसे कि आप ग्लोबल के स्किन को देख सकते हो, ये जो कोलैबोरेशन है ये आने में थोड़ा वक्त लगेगा, क्योंकि अभी जो कि है सी आर सेवन के साथ, मतलब जो क्रिस्टियानो रोनाल्डो है उनका इवेंट जो क्रोनो ऑपरेशन चल रहा है, उसके बाद आपको ये वाला चीज़ें देखने के लिए मिल जाएगा। पहले हमारा ये ऑपरेशन मतलब ये जो इवेंट है ये खत्म होगा, उसके बाद आपको वन मैन पंच के साथ जितना मतलब कोलैबोरेशन होगा, जो भी चीज़ें होगा, उसके बाद आपको देखने के लिए मिलेगा। तो अभी हमें थोड़ा देर तक तो वेट करना पड़ेगा, क्योंकि सी आर सेवन के साथ भी बहुत कुछ चीज़ें आप हमें देखने के लिए मिल रहा है। सी आर सेवन के साथ एक ग्लोबल का स्किन भी हमें देखने के लिए मिला है जो कि सी आर सेवन इवेंट पर आएगा। तो वो वाला वीडियो अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा तो क्या कर रहे हो यार, फटाक से जब हमने वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है कि वो वाला ग्लोबल का स्किन कैसा है, सारा कुछ डिटेल्स आपको कैसे मिलेगा इस चैनल पर ही अपलोडेड है, जाकर एक बार चेकआउट कर लो, क्योंकि सी आर सेवन का ग्लोबल भी अच्छा है। आप लोग ही बताना कि ये वाला ग्लोबल आपको ज़्यादा अच्छा लगा या जो कि है सी आर सेवन वाला ग्लोबल आपको ज़्यादा बेटर लगा। अभी यार मेन टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं जो कि है M1887 का स्किन। तो जो स्किन यहाँ पर आप देख रहे हो, अगर आप लोगों को याद होगा इनक्यूबेटर जो एम टेन फोर्टीन था उसका जो रेड वाला स्किन था, काफ़ी हद तक ये सेम टू सेम वैसा लग रहा है। यहाँ पर जो इसका डिज़ाइन है, लेकिन यहाँ पर देख सकते हो सामने की साइड जो पंच जैसा यहाँ पर आप देख सकते हो एक फ्लेम में आपको दिख रहा है कि एक पंच करके खड़ा हुआ है। ये वाला चीज़ बहुत ही ओपी लगा।
और यहाँ पर लिख, लिखा है वन पंच मैन, सॉरी मैं वन मैन पंच बोल रहा था, one punch man one man punch कुछ है, हो सकता है आप लोग एडजस्ट कर लेना। वन पंच मैन, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके ऊपर जो फ्लेम है जिसके ऊपर आपको यार पंच का सीन देखने के लिए मिल रहा है, ये वाला यार स्किन एकदम ओपी लगा मेरे को। लेकिन आपको बता दूं इस वाले स्किन आपको फ्री में नहीं मिलेगा। ये वाला स्किन लेने के लिए आपको या तो हो सकता है कुछ इवेंट पर आए, वेपन रॉयल पर आएगा, ऐसा कुछ कंफर्म नहीं है, आ भी सकता है। जैसे सी आर सेवन में क्या हुआ, जो ए यू जी गन है वेपन रॉयल में दे दिया है, तो वैसे कुछ यहाँ पर सीन आपको देखने के लिए मिल सकता है। तो फिलहाल बात कर लेंगे ये वाला तो गन का स्किन आप लोगों ने देख लिया, इसका एबिलिटीज़ की ओर। तो और एक स्किन आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, वही स्किन है, मतलब और एक तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हो, क्योंकि इन भाइयों को सबसे पहले मिल जाता है, पता नहीं कहाँ से ढूंढ कर लाते हैं, और हम भी यार इन भाइयों का ही ले लेते हैं <laughs> मतलब जो लीक्स है वो, और कुछ मत समझो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका यहाँ पर जो कि है एबिलिटीज़ यहाँ पर लिखा आ रहा है, और एबिलिटीज़ देखकर ये एक लेजेंडरी गन तो हमें लग रहा है। तो फिलहाल अगर इसका एबिलिटीज़ आप अगर ये वाला मतलब जो लिखा है ये पढ़कर अगर आप समझ लोगे तो यार आप धन्य हो गए, क्योंकि ये लैंग्वेज अभी सीखने में मेरा तो उम्र निकल जाएगा। आप लोग अगर कोई सीख रहे हो पोर्तुगीज़ लैंग्वेज तो comment सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि हमें अभी मतलब तीन चार लैंग्वेज सीखे यही हमारे लिए बहुत है। लेकिन इसके लिए काम आता है हमारा क्या बोलो तो गूगल ट्रांसलेट। ओके, तो गूगल ट्रांसलेट में सिम-, सिंपली हमने इस जाकर यहाँ पर सर्च किया, तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर आपको पहला वाले में जो कि डैनो है ये मेरे को समझ में आ रहा है, जो कि डैनो वाला सिस्टम है, डैनो मतलब डैमेज हो जाता है, ठीक है। डैमेज आपका यहाँ पर सिंगल बिट हाई देखने के लिए मिल जाएगा। सेकंड का जो सीन है यहाँ पर आप देख सकते हो वेलोसिटी डी रिचार्गा, ये दरअसल ये मैं देख देख कर एक तरीके से कह सकते हो मेरे को समझ में आ चुका है। इस सीन का मतलब होता है रिलोड स्पीड। तो यहाँ पर जो रिलोड स्पीड है ये आपका देख, देखने के लिए मिल जाएगा डबल बिट हाई। तो डैमेज आपका single bit high, reload speed double bit high. और जो लास्ट वाला सीन है, ठीक है, जो कि यार इसका लास्ट वाला सीन है वो ठीक मेरे को अभी आपको बता देता हूँ, जो कि प्रिसाइसो है। तो यहाँ पर प्रिसाइसो का मतलब होता है ज़्यादातर एक्यूरेसी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने अपने ओर से यार लगा दिया जो कि हमारा था। अभी यार हम देखेंगे हमारे एक्सपर्टीज़ का क्या कहना है इस विषय के बारे में। तो जैसे कि एक्सपर्टीज़ का कहना है वही सेम देख सकते हो, डैमेज आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा सिंगल बिट हाई, एंड आपका रिलोड स्पीड देखने के लिए मिल जाएगा डबल बिट हाई, मतलब डबल प्लस, एंड आपका जो एक्यूरेसी है एक्यूरेसी आपको देखने के लिए मिल जाएगा सिंगल बिट माइनस। मतलब कतई ही तबाही वाला यहाँ पर गन होने वाला है। इस कट्टा का जो मेन चीज़ है वो है रिलोड स्पीड ही, क्योंकि रिलोड स्पीड ये थोड़ा, क्योंकि दो गोली निकलता है उसके बाद जितना जल्दी ये रिलोड होगा सामने एनिमी उतना जल्दी नॉक होगा। तो रिलोड स्पीड के ऊपर काम करते हुए यहाँ पर इसका जो रिलोड स्पीड है डबल बिट हाई कर दिया गया है, मतलब बहुत ही फास्ट यहाँ पर रिलोड देखने के लिए मिल जाएगा। आई थिंक ये रेट ऑफ फायर से भी ज़्यादा कारगर होगा। जो रेट ऑफ फायर वाला शॉटगन का स्किन है उससे भी ये काफ़ी हद तक बेहतर हो सकता है, क्योंकि इसमें आपको डैमेज तो सिंगल बिट हाई देखने के लिए मिल रहा है और रेट ऑफ फायर का आपको जब दो गोली चलाओगे यहाँ पर रिलोड, अगर ये रिलोड हो जाता है मतलब काफ़ी हद तक सेम है और काफ़ी हद तक ये यार किस तरीके से फ्री फायर अभी इसको सामने लाएगा, किस कैसा इसका डैमेज कितना प्रतिशत हाई करेगा, ये डिपेंड करता है उनके ऊपर। बस उन लोगों को तो यार पैसा छापना है, तो इसीलिए वीडियो <laughs> मतलब गन स्किन वो लोग लाते ही रहेंगे, जितना हो सके एबिलिटी देते ही रहेंगे। अभी डैमेज कभी कभी जो कट्टा का स्किन निकलेगा, आई होप यार इसका इंक्यूबेटर ना निकाल दे। अगर इसका इंक्यूबेटर निकाल दिया तो उसमें आपको एक में आपको हो सकता है आपका रेंज डबल बीट हाई हो जाए, एक में ट्रिपल बीट हाई हो जाए, ये डिपेंड करता है फ्री फायर के ऊपर। तो यहाँ पर जो स्किन का एबिलिटी है वो तो मैंने सारा क्लियर कुछ आपके ऊपर रख दिया है। अभी ये डिपेंड करता है इस स्किन के लिए आपके, अगर आप मेरा राय मानोगे तो इस स्किन के लिए मिनिमम आपका 400 डायमंड्स तो लगेगा ही लगेगा। आई थिंक हो सकता है किसी किसी के अगर लक अच्छा रहा तो किसी किसी को कम डायमंड्स पर भी मिल मिल सकता है, और अगर आपका लक हमारी तरह ख़राब है तो आपको तो यार 400, 500, 600, 700 ऐसे डायमंड्स भी आपको लग सकते हैं। तो अभी डिपेंड करता है ये दोनों चीज़ें जो कि मेन देखने वाली चीज़ें हैं वन पंच मैन के साथ जो हमें देखने के लिए मिल जाएगा गेम के ऊपर, दोनों चीज़ें आपको कैसा लगा सारा कुछ डिटेल्स तो मैंने क्लियर कर दिया। बाकी आप लोग बताना comment करके कि वीडियो कैसा लगा। अगर यार वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर न्यू आते हो तो ऐसे इंटरेस्टिंग एंड मज़ेदार वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही जो घंटे वाला आइकन है उसे ऑल पर सेलेक्ट कर दो ताकि इन फ्यूचर जो भी हम वीडियोस डालें उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उन वीडियोस का मज़ा सबसे पहले उठा पाओ। तो चलो फिलहाल के वीडियो को करते हैं हम यहीं पर एंड, हम मिलेंगे यार आपके साथ और एक न्यू एंड एक्साइटिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी लोग घर में मौज लेते रहो। सभी को हमारे Dark Shooter की तरफ से लव यू.